प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिली के भारत मंडपम में इंटरनाशनल टेलिकॉम यूनियन विश्वधूर संचार मानकी करण सभा यानि की WTSA के आटवे सीजन का उद्गाटन के बाद उन्होंने केंद्रिय संचार मंत्री जोती रादेते सिंध्या के साथ कारे सब्सक्राइब के आटवे सीजन का भी उद्गाटन किया जिसका प्रमुक विश्य भविश्य अभी है इस आयोजन में 190 से जादा देशों के 3,000 से अधे कुद्यमी नीती नर्माता और तक्नीकी विशिशगे शामिल हुए जो दो संचार डिजिटल और ICT शेत्रों का प्रत अधर ग्रोथ-Critical sectors in India is aggressive, is ambitious and is outlook in our journey from our Amrit Kaal to our Shatabdikaal is to lead the world. today by mid of next year we will have rolled out 4G across the length and breadth of India, 100% saturation will be completed, we've had the fastest 5G rollout in India, 450,000 BTSs, 98% of districts covered, 90% of all villages covered in a span of only 21 months and this attitude put forward by the Prime Minister of not just embracing but bracing ourselves to becoming the first mover in the 6G technology. It is noteworthy that the Indian Mobile Congress and the International 6G Symposium demonstrates both local and global advancements in 6G and also design principles that will shape the future of telecom. with our Bharat 6G alliance where we hope to contribute at least 10% of patents to 6G standardization, it is our belief and our commitment that India followed the world in 4G. We marched with the world in 5G but we shall lead the world in 6G. मैं इंटरनेशनल टेरिकोम्यूनियन आईटी यू के साथ्यों का भी विशे स्वागत करता हूँ। आपने डव्लूटी ऐसे के लिए पहली बार भारत चुना है। मैं आपका आभारी भी हूँ और आपकी सरहना भी करता हूँ। साथ्यों आज भारत टेली कॉम और उससे जूड़ी टेक्नलोजी के मामले में दुनिया के सबसे हैपनिंग देशों में से एक है। भारत जहां 120 करोड यहने 1200 मिलियन मोबाइल फोन यूजर्स है। भारत जहां 95 करोड यहने 950 मिलियन इंटरनेस यूजर्स है। भारत जहां दुनिया का 40% से अधिक का रियल टाइम डिजिटल ट्रांजेक्शन होता है। भारत जिसने डिजिटल कनेक्टिविटी को लास माइल डिलिवरी का एफेक्टिव टूल बना कर दिखाया है। वहां ग्लोबल टैरी कॉम्मुनिकेशन के स्टैंडर्ड और फ्यूचर पर चर्चा ग्लोबल गूर का भी माध्यम बनेगी है। मैं आप सभी को बहुत बहुत शुब कामना है देता हूँ। फ्रेंड्स डब्लू टी ऐसे और इंडिया मोबाइल कॉंग्रेस का एक साथ होना भी बहुत महत्वत बनेगी है।